हेलो गाईज वलकम बैक को दिस्टेडी दिसी धिरच कुमार और हब से पहले तो गुड मॉर्निंग अब्रिवन और यहां पर बहुत सारे बच्चे जो थम्नेल देखके आगा है यह थम्नेल पर लिखा यह कि डीबी में 55 प्लस स्कूर हो जाग आउट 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 आ साथ यहां पर यहां पर यहां पिछले दस दिन और पिछले एक मीने से प्रिपरेशन कर रहे थे हैं तो फिर लिखा क्यों कि हाउट व्यूस बताने वाला हूँ आपको यहां पर जिससे कि बहुत सारे लोग जो है ना जहां पर मॉस्ती देखो इक्राम जब आता तो बहुत साई बचों का कुमेंट आता है को सरो कुछ काम के अब उनकी क्या काम थी मुझे पता ने थी के बटो कुछ ना कुछ रीजन दे देजते हैं वह एक्षयली होता है कि नहीं होता है उनका फ्रॉब्लम है थीक है बट वो बोलते हैं सर कुछ इंपोर्टेंट बाते बताओ जो अभी आने वाले आपसे जो बच्छे फीडियो टाइंग में क्या पढ़ें कि अपना मांक्स इतना ला सके कि हम कम से कम कर ले तो सालों भर से तयारी करते हैं और टॉपर वी बरना चाहते और साथ में स्कोर आपके सामने लिखा इतना कम से कम से कम स्कोर करना चाहते हैं जितना स्कोर लिखा हुआ है तो सेलेक्षन 6 है हर बच्चा का जिसका भी इतना स्कूर आ जाए तो हर चीजों को हम यहां पर डेटेल में बात करेंगे तो चलो continue कर लेते हैं बट एक चीज कहना चागए कि जिसने लोगों अभी देक चनल को सब्सक्राइब ने कर लेना और वी तो यहां पर मैं वह सारी experiment को कैसे मैंने किया और क्या किया अपनी गल्तियों को अपनी वहर चीजों को मतलब improvement कैसे करना गल्ती जो है और marks आ रहा है ज्यादा तो और ज्यादा कैसे करना हर चीज आप डिटल बता हूँगा सबसे पहरे ना नूब बच्चे रुको जो 10 दिन से त्यारी करने वाले हैं वो जड़ा अभी रुख जाओ पहले उन बच्चों के बारे में बात कर लेंगे जो बहुत इन से preparation कर रहे है ठीक है विकास आप से ज़्यादा मेहनत किया तो पहले हक है उनका जानने का ठीक है तो गईज सबसे पहले लेको बहुत टाइम से जो ल से बात कर लो अगर से बाहले को से प्लस वाले का से लेक्शन न्हीं होगा और नहीं होगा सब्सौप के प्लस बारे दे आपके online testories में जितना score कर रहे हो ना उससे 5-6 नंबर जाद आप exam में करोगे या फिर कम से कम कितना भी किस्मत खड़ाब हो तो 4 नंबर जाद स्कोर करोगे यह चीज़ स्टोर है तो ऐसा क्यों बोलते हो देखो तुकि कहीं का भी testories हो चाहे वो मेरा हो अच्छा में testories के बारे हम बात करा हूं तो बता दू कि A2Z study का एक section 1 के लिए जो GDDB आत्रिक तीनों के लिए section 1 के लिए na testories launch हुया जो कि 55 plus score करने की हम बाते करते हैं जहांपे preparation करके अगर उस testories को लगा लेते हो अच्छे से तो 55 plus score आपका शोर है वह online testories है अपने phone में आप उसको लगा सेकते हो और उसका link description में आप बाई करके exam से पहले लगा लो आप रॉक्स नहीं करके आओगे exam में तो फिर मेना नाम बदल देना अब यह बच्छा मतला है वह कहना कि मैंने बिल्कुल बिस कहीं जो कुछ नहीं पढ़ा ठीक है चलो test का link description में promotion होगे अब यहां पर बात करते हैं सर्थ यहां पर आप जो बोल रहे थे 45-50 वालों का selection नहीं होगा तो मैं बोला ना जिसका अगर यहां पर testories में 47-48 marks आ रहा है उसके guaranteed है उसके exam में 52-53 marks आएंगे guys यह चीज़ रहना आपको पता है यहां पर करना है क्या मैं बता रहा हूं जो बहुत भी सत्यारी कर रहें exam की सबसे पहले ना आप number of attempts बढ़ाओ आपको attempts करने हैं full out of full अब बता है मुला सबको एक बात ध्यान समझो exam में questions अगर आ जाते तो आपको बनाने क्या से हैं आपको फटा-फट करके next करके जो side में लिखे होते हैं उ यहां पर reasoning चूना है 10 questions last में math बनाना है ठीक है अब starting में math है और वहीं से आप लग गया है पूरा अब कमर करते हैं कि हम math पहले खतम कर लेंगे तो मैं बता रहा हूं आपको ना कि आप पूरे exam के दौरान मात्र 55 से ठड़ी questions attempt कर पाऊगे अगर सुरू सही math लग गया बनाने तो इसलिए मैं कहता हूं math को लाश्टिम रहना विकास आपके उपर बोज़ कम हो जागा इन सभी चीज़ों ख़दम करोगे तो सारे बच्चे से पर प्रेसंट कर रहे हूं आपको number of attempts करने और दो तरीके से आपको बनाने हैं exam question exam question दो तरीके से बना जाते हैं कौन कौन से पहला वनना कि वो जो questions आपको नहीं आ रहे हैं उसको अभी छोड़ कि आगर नहीं बढ़ना है ठीक है उसका answer tick कर देना है ठीक है आप में से आपक mark 4 review पे भी ठीक रहेगा ठाक कि हम बाद में इसको वापस से देखेंगे अब इसका दो रीजर्व ऐसा क्यों सर कि हमको बाद में आसानी से गर side में जो number दी रहते एक दो तीन चार पांच है वहां पर इसका color change हो जाता बैंग नहीं हो जाता mark 4 review करने पे तो हमको बाद में ढ जुणने में आसानी होगा कि किसको हमने answer भी कर दी और mark 4 review छोड़ के नहीं जाना की बात बनाएंगे बाद में का कुछ नहीं होता है ठीक है ठीक है ठीक है पता नहीं टाइम बचेगा की नहीं बचेगा खूटा रह जाएगा तो आपको ऐसे करके पूरा पूरा attempt करने के ब प्रिप्रेशन से बात कर लो यह तो चीज आम जनकारी थी एक्जाम के बारे में क्या क्या कैसे करना है देखो यहां पर सबसेदा फोकस section 1 के लिए करना तीनों बच्चों को अब ध्यान से सुनलो section 1 के अंदर ना आपको reasoning के question 10 में से 10 full score करने होंगा reasoning के लिए जो मैंने पढ रहा दिया वह sufficient है और guaranteed एक question भी मेरे पढ़ाई से बाहर नहीं आएगा अब बोलोगे sir आपने दो प्लस दो पढ़ाया तो क्या एक्जाम में भी दो प्लस दो आएगा नहीं दो प्लस तीन दे सकता क्याने का मतलब digit रहेगा बस pattern same रहेगा blood relation में नाम अलग रहेंगे बस pattern same रहेगा direction में data change रहेगा मानलों कोई इंसान 10 km उत्तर में जा रहा तो वह 10 km पच्छी में जा सकता ऐसे तो data change रहेगा but pattern सब कुछ सेम रहेगा हर चीज़े मैंने पढ़ाई है डाइस पढ़ाई बंतब कहीं से भी कोई छोड़ा नहीं प्लेलिस्ट जो है आप जाके देख सक में से 8 marks आपको कैसे भी स्कोर करना और यह कहां से पढ़े हो आप कहां से नहीं मुझे नहीं पता बड़ मैं दो बुक्स बता था था आपको एक लुसेंट साइंस जो की long term preparation के लिए जरूरी है यह और स्वर्ट अभी हाल फिलाल में आपको science अच्छा करना है तो speedy science पढ़ लेकिन अब मत पढ़ना क्योंकि 10 दिन से त्यारी करनी है तो फिर लुसेंट नहीं है जिसने लुसेंट पहले पढ़ा है वही पढ़े लुसेंट बाकि जिसने कभी कुछ नहीं पढ़ा वो ट्रिकी इंग्लिस की चैनल पे जितनी वीडियोज है मेरी वोकाब की वोकाब वहां से कर लो ग्रामर के रूल से उनको कर लो और जो एटू जड़ी स्टेडी पे मैंना रेविलर आपको हर्ट्रिक्स दे रहा हूं इनको कर लो अगर आपने कभी भी कुछ भी नहीं पढ़ा करें जितने हम लोग करा रहें उतना करो क्योंकि अगर खुझ से पढ़ लो किसी से भी पढ़ लो गैरंटी नहीं होता है कि यहां से आएगा क्वेशन ठीक है क्योंकि यह अनलिमिटेट चीज़ है मैथ की चित प्रिप्रेशन आप 10 दिन के अंदर नहीं कर सकते ठीक है तो 10 सेप्शन वन का 20 में 20 रॉक करके आऊ गया तो यह इसमें जो सेक्षन टू है जीडी में तो सर देखो यहां पर जीडी का सेक्षन टू में क्या आता है मैथ यह मैथ आता है आपका 12 इसमें तो यहां आप एक चीज़ कहना चोगा कि जो चीज़े आपने 12 में पढ़ी है अगर आपने कहीं से कोचिंग अभी तक नहीं किया है तो जो 12 की नोट्स होगी आप हाल फिलाल में पढ़के आ रहा हो क्योंकि डिफेंस वाले बच्चे भी रिसेंटली पढ़के आ रहे हो ना 12 में तो उसमें जितने भी अब्जेक्टिव कोश्चंस आपने बनाएं होंगे ठीक है जिसने भी अब्जेक्टिव मैथ और फिजिक् बलकि आप पढ़ोगे तो 8 गंटे 10 गंटे पढ़ो ना आप क्या करना है क्या है आपको ऐसा तो नहीं ना कि आपको ट्रक चलाने जाने आपको पढ़ना है तो चार से आठ गंट बतलब दिन के अंदर आप उसको आठ से दस घंटा डेली टाइम देखे रेगुलर आप इतन चैप्टर को पढ़ लो और तो बहुत ताइम से प्रिप्रेशन कर रहें फिर भी उनका मार्स नहीं बढ़ रहें तो पहले आप टेस्ट लगाँ ठीक है टेस्ट लगाने के बाद देखो कि कौनकों से चैप्टर से क्वेशन गलती हो रहें बस उनी उनी चैप्टर को रिव प्रिपेर करो और वहां से पढ़ो ठीक है मैं आपको यही नहीं इदर आए दे सकता हूं और इसके प्रिविएस के कोई इसके सैंपल पेपर वेबसाइट पर दी गई है उनको देखो कि एक्जाम में कैसे कोईशन आते हैं से रहें और उसके कोडिंग आप प्रिप्रेशन क अगर कम भी स्कूर कर पाते हैं तो हमको यह सेलेक्शन दिलवा देगा मालों देखो 50 मार्क्स का होता है सेक्शन टू इसमें से अगर 25 नमबर भी हम ले लेते हैं यहां से 50 पॉसेंट भी तो आपको देख रहां 80 नमबर हो जागा और 80 नमबर सेलेक्शन दिलवाने के लिए सफीशन होता अगा है छी के कटफ पार करने के सफीशन है तो यह इतना तो आपको करना पड़ेगा है न तो फिर अगर फिर भी कहीं पर कोई सारी सब्जेक्ट का मैथ रिजनिंग साइस इंग्लिस जी के सारे सब्जेक्ट के वीडियो के अंदर बताया गया तो वह आपके बड़ा इंपोर्टेंट हो जागा बाई करने में कोई प्रॉब्लम मारा तो वाटसब को लो सब्सक्राइब और यहां पर इस नंबर पर सिर्फ आपको टेस्टरी से रिलेटर जनकारी मिलेंगे स्टडी से और रिप्लेशन से कोई आरकारे नहीं देगा ठीक है मिलते नेक्षिटों में तब तक लिबाब है और डिस्क्रिप्शन में है